सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं? होपफुली सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारियों में लगे होंगे। देखिए स्टूडेंट्स, हमारा अभी क्या चल रहा है मैं आपको बता दूं थोड़ा सा, जो बच्चे हमारे साथ अभी जुड़े हैं या लेट जुड़े हैं <clears throat> उनको बता दूं किस हिसाब से पढ़ रहे हैं। देखो, हम बेसिकली SSC CGL 2024 को टारगेट कर रहे हैं, क्लियर? बट टारगेट हम कैसे कर रहे हैं, मैं पहले चैप्टर वाइज जा रहा हूं, हम जा रहे हैं पहले चैप्टर वाइज, ठीक है। अब इस चैप्टर वाइज को हम लेके कैसे चलेंगे, ध्यान से देखो जरा। हमने क्या किया, पहले मैंने पूरा जैसे परसेंटेज लिया, फिर मैंने Ratio & Proportion, फिर मैंने प्रॉफिट एंड लॉस, है ना। इसके मैंने पांच पांच सेशन किए थे जहां तक मुझे याद है, है ना। तो हुआ क्या उसके बाद, और ये क्या थे, ये मैंने शुरू किए थे 2019 से और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 2022 तक के सारे के सारे SSC CGL, इसमें प्री प्लस मेंस के दोनों के क्वेश्चन मैंने इंडिविजुअली करवाए थे, ठीक है। प्री प्लस मेंस के मैंने मिले जुले क्वेश्चन इसमें करवाए थे, मतलब प्री के क्वेश्चन भी थे, मेंस के भी थे। और अब जो आपके पास एक से दो सेशन आ रहे हैं, तीन सेशन, उसमें क्या है, उसमें 2023 SSC CGL प्री के क्वेश्चन है मेरे पास, क्लियर। किसके हैं 2023 SSC CGL। अगर आपको ना दिख रहा हो <coughs> एक मिनट में दिखा दूं आपको, देखिए दिख रहा है Ratio & Proportion SSC CGL 2023 question, clear. तो ये बेसिकली क्या है मेरे पास SSC CGL के क्वेश्चंस है मेरे पास जो प्री में आए हुए हैं, क्लियर। इसी तरीके से मैं मेंस के क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगा जैसे मेरे पास डेटा कलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी प्री का डेटा कलेक्ट हुआ है, टीम ने किया है, तो मेरे पास जो डेटा है उसके अकॉर्डिंगली मैं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैंने जो जो चैप्टर मेरे पास आते जा रहे हैं मैं उनके पहले पहले फटाफट करता जा रहा हूँ। इसी तरीके से हम पूरा क्वांट करने वाले हैं, या आप क्या पूरा अर्थमेटिक करने वाले हैं प्लस पूरा एडवांस करने वाले हैं, ठीक है। इसी तरीके से पूरा अर्थमेटिक और आप पूरा एडवांस इसको कवर करेंगे, क्लियर। तो प्लीज इन वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना काइंडली प्लीज मत भूलिए। चलिए तो चलते हैं नेक्स्ट क्या है, देखो मेरे पास अब SSC CGL क्रैक करना बहुत हो गया आसान, क्योंकि abhipedia ने अपना सब्सक्रिप्शन कर दिया कम। पहले जो 7500 का था, अब कितने का सिर्फ 4900 ओनली, ठीक है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वन थर्ड हमने कम कर दिया, 7500 का था 5000 पे लाके, 5000 से भी कम में लाके इसको हमने छोड़ दिया कि भैया जो बच्चा करना चाहे वो प्लीज कर सकता है, क्लियर। कैसी कैसी पोस्ट होती है उसमें, जैसे असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर हो गया आपका, आपका एग्जामिनर हो गया, आपका इंस्पेक्टर हो गया सेंट्रल एक्साइज में, और ऐसी बहुत सारी पोस्टें हैं जिनके बारे में भी हो रहा है। और कैसी कैसी आपको इसके अंदर फैसिलिटी मिल रही है, मैं एक बार फिर इसको थोड़ा सा करूंगा। देखिए सबसे पहले आपको वीडियो कोर्सेज मिल रहे हैं, then we have PDFs, then we have test series, then we have current affair, और 2200 प्लस सिलेक्शन अभी तक यहाँ से आ चुकी हैं, क्लियर।
तो ये सब चीजें आपको यहाँ पे मिल रही हैं। क्लियर? और इसी के साथ आपके एक व्हाट्सएप ग्रुप का, इसी के साथ आ, एक मिनट माफ कीजिएगा, इसी के साथ आपको क्या मिल रहा है, एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल रहा है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो काइंडली इसे भी आप ज्वाइन कीजिए for upcoming videos and notes. Clear? तो चलिए चलते हैं Ratio & Proportion 2023 के SSC CGL में जो क्वेश्चंस आए उनको हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन। क्लियर? चलिए देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया, if the four numbers 39, 117, 17 and y are in proportion then find the value of y। देखो mean proportion, third proportion, fourth proportion पे काफी सारे क्वेश्चन आए हैं और उन सबको हम डिस्कस करेंगे। SSC CGL प्री 2023 का क्वेश्चन आपके पास। क्लियर है? देखिए फोर्थ प्रोपोर्शन, यार देखो जैसे मेरे को दिया A ratio B ratio C ratio D, clear, ये मेरे को ऐसा दिया हुआ है। इसका मतलब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, ए बटा बी बराबर सी बटा डी। <coughs> मतलब अगर ए बटा बी एक रेशो दो में तो सी रेशो डी भी किसमें होगा, एक बटा दो में। कहने का मतलब साफ साफ ही है। ठीक है, ए की वैल्यू कितनी दी है मुझे, 39, बी की वैल्यू कितनी दी है मुझे, 117, और सी की वैल्यू कितनी दी है मुझे, 17, और डी कितना दिए, वाई, जो कि हमें फाइंड आउट करना है। क्लियर? तो ये कितना हो गया, 3 टाइम्स 3 पे गया, तो वाई कितना आ गया मेरे पास, 17 गुना 3 कितना हो गया मेरे पास, 51, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। क्लियर? तो छोटे छोटे क्वेश्चन है बट बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आज हमारे पास। क्लियरली चलिए इसको नोट कीजिए, क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। चलिए let us do next question. Next question is the mean proportion between 7 and 12. करिए जरा मीन प्रोपोर्शन बिटवीन, सबसे पहले मीन प्रोपोर्शन सुन लो क्या होता है। देखो मीन प्रोपोर्शन, मीन प्रोपोर्शन क्या होता है पहले तो ये सुनो जरा ध्यान से। देखो अगर मैंने बोला ए बाई बी, अगर मैंने बोला ए बटा B ratio B ratio C, तो क्या हुआ, ए इसको लिखूँगा कैसे मैं, एक बटा बी बराबर बी बटा सी, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ए गुना C is equal to B square, तो बी कितना आ गया मेरे पास, under root of A C. ये मेरे पास क्या कहलाता है, मीन प्रोपोर्शन।
ये क्या कहलाता है मेरे पास? मीन प्रोपोर्शन। तो जब भी दो वैल्यूज दी हो, जैसे यहाँ पे क्या दिया है, सात दिया और एक सौ बारह दिया, तो प्लीज कुछ नहीं करना आपने, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, अंडर रूट निकाल दो। बट ध्यान से देखो क्या है मेरे पास, अगर मैं बी निकालना चाहूँ वो क्या है, रूट ऑफ सात गुना एक सौ बारह, यानी सात गुना, इसको अगर मैं लिखूं सात गुना सोलह चलेगा, सोलह सत्ते क्या होता है मेरे पास। <laughs> सबसे अच्छा क्या है, डायरेक्टली मत करो, इसके फैक्टर बना लो, क्योंकि कई बार बहुत बड़े फैक्टर्स बन जाते हैं तो आपके पास अनइवन, मतलब कई बहुत बड़े फैक्टर बन के तो आंसर कई बड़े भी आ सकते हैं। तो कई हर बार मुझे बड़े बड़े इसका स्क्वायर थोड़ा याद रखना है। तो कितना आ गया, सात का स्क्वायर इंटू चार का स्क्वायर, इसका अंडर द रूट, तो बी कितना आ गया, सात गुना चार कितना आ गया, अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर बी मेरे पास बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन का। क्लियर, जल्दी से नोट कीजिए। Let us move down to the next question. बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आज हमारे पास। चलिए होपफुली दो आसान से क्वेश्चन आपको क्लियर होंगे। चलिए स्टूडेंट्स, ये भी SSC CGL 2023 प्री का है। A and B have some toffees. If A give one toffee to B, then they have equal number of toffees. If B gives one toffee to A, then toffees with A is double with B. The number of toffees with A and B are. अच्छा क्वेश्चन है, कैसे करेंगे? How will you do this question? देखो पहले समझते हैं इस क्वेश्चन को क्या कर रहे हैं। पहले इक्वेशन क्या कर रहे हैं, स्टेटमेंट वन। स्टेटमेंट वन कहाँ पे है? स्टेटमेंट वन है ए यहाँ से यहाँ तक। A and B, B have some toffees. If A gives one toffee to B, then they have equal number of toffees. इसका मतलब मैंने माना एक्स, ए के पास एक्स टॉफी है, इसके पास वाई टॉफी है। शुरू में मैंने इसको एक जनरल इक्वेशन में लेके चल रहा हूं इसमें, ठीक है। फिर वो क्या कह रहा है मेरे पास, अब वो कह रहा है कि if A gives one toffee to B, इसका मतलब ए ने अगर एक टॉफी बी को दी, ए ने अगर एक टॉफी बी को दी, मतलब एक्स के पास एक टॉफी कम होगी और वाई के पास एक टॉफी ज्यादा आ गई, तो इनके पास जो रेशो है वो वन रेशो वन हुआ। यानी क्या बोलोगे आप, x minus one is equal to Y plus one, ये बोलोगे बिल्कुल जी। तो इसको मैं एक और कैसे लिखना चाहूंगा, x minus y is equal to one plus one, तो एक्स माइनस वाई कितना हो गया, टू आ गया मेरे पास। क्लियर, स्टेटमेंट वन ही होगी। अब स्टेटमेंट टू पे चलिए जरा।
स्टेटमेंट टू क्या कह रही है? If B give one toffee to A, यानी ए रेशो बी है, अगर बी ने एक टॉफी ए को दे दी, यानी वाई के पास आ गई एक टॉफी कम, और सॉरी बी के पास एक कम और ए के पास आ गई एक ज्यादा, तो ये रेशो कितना हो गया? तो वो क्या कह रहे हैं, toffee with A are double with B, मतलब <clears throat> ए के पास दो गुना टॉफी जो बी से है, ठीक है जी। मतलब x प्लस वन और वाई माइनस वन बराबर कितना, बराबर दो बटा एक, ठीक है। दूसरी इक्वेशन यहाँ से निकले तो मल्टीप्लाई करें, कितना आ गया मेरे पास, x plus one is equal to two times of y minus one, यानी x plus one is equal to two y minus two. तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, equation number one, x minus two y is equal to minus two minus one यानी माइनस थ्री। क्लियर हो गया? कोई डाउट इसमें? कोई डाउट नहीं तो बस क्वेश्चन करके दिखाओ मेरे को। देखो चेंज करो जरा। अच्छा जी, ये माइनस कैंसिल, प्लस करो y minus y plus two y y, और दो प्लस तीन कितना हो गया, पाँच। तो क्या y की वैल्यू पाँच है? यस, y की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच। अगर y की वैल्यू पाँच आ गई तो यहाँ पुट कर दो पाँच, x माइनस पाँच इज इक्वल टू दो, तो x कितना आ गया टू प्लस फाइव बराबर सेवन। तो x प्लस वाई कितना हो गया, पाँच सात बारह, यानी option number A is the correct answer. Clear? तो प्लीज छोटे छोटे क्वेश्चन है, बट हाँ ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन था, इसको हम देख के कर सकते हैं। क्लियर? चलिए देखिए, जब ये इक्वेशन आई क्या मैं ऑप्शन से कर सकता था? जब ये इक्वेशन आई क्या मैं ऑप्शन से कर सकता था? यस। जब देखो, जब मेरे पास एक, होपफुली नोट कर लिया होगा, मैं थोड़ा सा मिटाना चाहूंगा। देखो वो कह रहा है भाई x माइनस वाई दो है, ठीक है, इसका मतलब x माइनस वाई दो है। अगर मैं ऑप्शन नंबर ए उठाता हूं बारह, ठीक है, करके देखते हैं, ये सात है ये पांच है। उसने एक बात और बोली कि अगर y एक टॉफी और दे दे तो दो गुना हो जाएगा, तो कितना होगा, आठ, दो गुना हो गया। क्या और किसी ऑप्शन में ऐसे बैठ रहा है? और किसी में ऐसे नहीं बैठेगा, ध्यान रखिएगा। तो जब एक इक्वेशन आ जाए <coughs> दूसरे को मत प्लॉट कीजिए, डायरेक्टली आप ऑप्शन की तरफ जाइए, इजी रहेगा आपके लिए। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Let us move down to the next question. बहुत आसान आसान क्वेश्चन है Ratio & Proportion का, तो टिक करने वाले हैं जो अभी तक मुझे मिले क्वेश्चन। चलिए, <coughs> the ratio of the number of boys to that of girls in a school is eleven ratio fifteen. कहने का मतलब क्या है कि अगर मेरे पास बॉयज और गर्ल्स हैं तो वो किस रेशो में, ग्यारह रेशो पंद्रह। If there है two hundred more girls than boys in the school, what is the number of boys in the schools? School, sorry, not schools. How will you do this question? कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को बताइए मुझे फटाफट।
देखो सबसे पहले क्या दिया है, बॉयज ज्यादा है, बॉयज इलेवन एक्स मान लो और गर्ल्स कितनी मान लो, पंद्रह एक्स मान लो, इलेवन एक्स पंद्रह एक्स। नेक्स्ट क्या कह रहा है, the ratio of number of boys to that of girls in a school is eleven ratio fifteen. If there are two hundred more girls, इसका मतलब गर्ल्स दो सौ ज्यादा है, तो मैं क्या कहूंगा, girls minus boys is given to me two hundred, isn't it? Yes, यानी पंद्रह एक्स माइनस ऑफ इलेवन एक्स कितना दिया मुझे, दो सौ, यानी फोर एक्स कितना दिया दो सौ, एक्स कितना दिया मेरे पास पचास। तो उससे क्या पूछ रहा नंबर ऑफ बॉयज, बॉयज कितने दिए स्टूडेंट्स हमें, answer is option number A five fifty is the right answer. Clear? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूल channel as well as the video. देखो ये क्वेश्चन आपको क्या दिखा रहे हैं, ये क्वेश्चन आपको क्या दिखा रहे हैं कि एसएससी सीजीएल प्री में क्वेश्चन का लेवल ना इजी है, चाहे कोई बिगिनर हो चाहे कोई मास्टरपीस हो, है ना। ये मास्टरपीस का मतलब कोई बच्चा जो बहुत अच्छी तैयारी करके आओ, दोनों के लिए सेम है पैटर्न, कोई दिक्कत नहीं। बट चेंज कहाँ पे आता है वो आपको कैसे पता चलेगा, जब मैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा। अभी Ratio & Proportion का पहले लेक्चर है हमारा जो दो हज़ार तेईस का है, इसमें एक आधा सेशन और आएगा, एक से ज्यादा भी आ सकते हैं बेसिकली, जितने क्वेश्चन मुझे लगे मैं ले आया आज, ठीक है। क्योंकि आपने, आप कर क्या रहे हो अपना, आप ओवर प्रैक्टिस मत करिए, आप ना ओवर प्रैक्टिस मत करो। मतलब कहने का मतलब क्या है, जितने सफिशिएंट है ना उतनी करो, जितनी सफिशिएंट प्रैक्टिस है उतनी करिए, एक्सेस में प्रैक्टिस मत करो। फिर उसे होगा क्या, उसे होगा ये, आप उस टॉपिक में डूब जाओगे, अगले टॉपिक्स को करो कवर नहीं करोगे, और फिर वहां पे एक गैप आएगा और वो आप दिक्कत आएगी। क्लियर? तो जितने देखो basically previous year question are sufficient, previous year question are sufficient, बहुत है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है आपको। समझ आई बात? तो चले चलिए, प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कोई दिक्कत हो तो कर दिया करो। देखो ये क्वेश्चन है परसेंटेज में भी करवाया था मैंने, ये क्वेश्चन परसेंटेज में भी है और Ratio & Proportion दोनों में इंक्लूड करता है बेसिकली, क्योंकि Ratio & Proportion भी दे रखा है और यहाँ पे परसेंटेज भी दे रखा है, तो दोनों जगह क्वेश्चन है। उम्मीद करूंगा क्वेश्चन आप कर पाओगे। और जिस जिसने पहला सेशन देखा हो तो आंसर तो अब याद ही होगा आपको कितना है, option number C three one by three percent increment, yes. तो प्लीज जिसे नहीं पता वो यस और नो लिखेगा कमेंट में, और जिसके पता है वो प्लीज बताएगा मुझे। क्लियर? चलिए, the ratio between income and expenditure. देखो इनकम मेरे पास क्या होती है, सबसे पहले सुनो, इनकम होती है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। इनकम क्या होती है मेरे पास? Expenditure plus savings. Clear? अब ध्यान से देखो जरा, the ratio between the monthly income of expenditure, income, देखो इनकम is equal to कितना है मेरे पास? एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। ठीक है, उसने क्या बोला, अगर आठ मेरा एक्सपेंडिचर है, सॉरी इनकम है, एक्सपेंडिचर पाँच है, तो डेफिनेटली सेविंग कितनी होगी? तीन। मैं फिर वही करूँगा, जिनको नहीं पता, मैं इसको एक ऐसा नंबर बनाने जा रहा हूँ जो सबके लिए कॉमन हो, यानी दस से इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। होगा कैसे, मुझे कैलकुलेशन आसान होगी। If is income increase by twenty percent, income बीस परसेंट से इंक्रीज होगी, यानी eighty into twenty by hundred plus सोलह, अस्सी प्लस सोलह कितना होगा, नाइन्टी सिक्स हो गया। क्लियर? नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, and expenditure increase by thirty percent, expenditure कितना हो गया थर्टी परसेंट, इसका तीस परसेंट प्लस पंद्रह, यानी एक्सपेंडिचर कितना हो गया पैंसठ, तो डेफिनेटली ये कितना हुआ मेरे पास थर्टी वन। मतलब मुझे भी याद हो गया क्वेश्चन। क्लियर? तो इसका मतलब जो सेविंग्स ओरिजिनल थी फाइनल थी, सेविंग जो तीस थी वो कितनी होगी इकतीस, यानी कितने का इंक्रीमेंट, एक का इंक्रीमेंट तीस पे गुना ऑफ सौ परसेंट, तो दस बटा तीन परसेंट का मतलब three one by three percent. Option number C is the correct answer of this good question. Clear? Good question, brilliant इसलिए का ब्रिलियंट मैं आपको परसेंटेज में बोल चुका हूँ, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, तो प्लीज ध्यान रखिए। क्लियर? जल्दी से नोट कीजिए इसको, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं। चलिए, इन अ बैग, देखो कितना आसान क्वेश्चन है। In a bag contain red green and blue pens, मतलब कुछ रेड पेन है, कुछ ग्रीन पेन है और कुछ ब्लू पेन है। ऐसे क्वेश्चन है ऐसे सीएमटीएस में भी नहीं आने चाहिए, ठीक है, जैसे उन्होंने एसएससी सीजीएल में डाले हुए। The ratio of red blue green pen are in seven four nine, seven P four P and nine P. ठीक है, if the total number of pen in the bag was three twenty, देखो इसका मतलब मुझे रेड पेन plus green pen plus blue pen मिला के कितने दिए मेरे को? Three twenty, isn't it? Three twenty. इसका मतलब ये कितना है? Seven P plus four P plus nine P बराबर कितना? थ्री ट्वेंटी। सात चार ग्यारह नौ बीस, ट्वेंटी पी की वैल्यू कितने स्टूडेंट्स? थ्री ट्वेंटी, यानी पी की वैल्यू कितनी आ गई? सिक्सटीन। तो मेरे पास क्या बोला? रेड पेन, रेड पेन कितने मेरे पास? सोलह गुना सात कितना हो गया? एक सौ बारह। Option number A is the right answer. Clear? जल्दी से नोट कीजिए, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन हमारी वेट कर रहा है। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास? <coughs> आप bag contain five fifty rupees, five fifty rupees in form of fifty paisa, twenty five paisa and twenty paisa coins in the ratio two, three and five. ठीक है, the difference between the amount the that are contribute by fifty paisa and twenty paisa coin is. आपको डिफरेंस बताना भी फिफ्टी पैसे वाले में टोटल जो अमाउंट था और ट्वेंटी पैसे वाले में जो टोटल अमाउंट था, इनका डिफरेंस मुझे बेसिकली फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में मुझे डिफरेंस फाइंड आउट करना है, बताइए कैसे करेंगे। देखो अब bag contain five fifty in the form of fifty paisa, मतलब मेरे पास कुछ फिफ्टी पैसे हैं, ठीक है, कुछ ट्वेंटी फाइव पैसे हैं और कुछ क्या मेरे पास ट्वेंटी पैसे कॉइन है, ठीक है। और रेशो क्या दिया है? रेशो ये क्या हो गया कॉइन्स, रेशो में बोलूं भाई टू एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स, ठीक है। अच्छा मुझे टोटल कितने दिए हैं, मतलब टोटल अमाउंट मुझे कितना दिया है? Total amount is five fifty rupees. एक बात सुनो ध्यान से, देखो फिफ्टी पैसे के टू एक्स कॉइन है तो टोटल कितना होगा? एक फिफ्टी दो वन, यानी वन एक्स टोटल रुपीज हो गए। मैं रुपीज में बात कर रहा हूँ बिकॉज जो फाइनल अमाउंट है ना वो रुपीज में दिया हुआ है, तो मैं रुपीज में ही कंटेन करूंगा इसको, ठीक है। अगर पच्चीस पैसे का एक कॉइन है तो तीन एक्स की वैल्यू कितनी होगी? Zero point seven five x, ठीक है स्टूडेंट्स। और ये कितना हुआ? बीस पैसे पांच, ये भी वन एक्स हो गया रुपीज, ये भी रुपीज में है, ये भी रुपीज में, और ये भी किसमें है? रुपीज में है मेरे पास। तो टोटल अमाउंट कितना हो गया, यानी one x plus zero point five x plus one x, ये जोड़ के कितने आना चाहिए मेरे पास? 550। यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट होगी, यस इजंट इट। ये क्वेश्चन बहुत टिपिकल माना जाता है, बट अभिमन्यु, अ, abhipedia SSC पे देख लो कितने आसानी से मैंने करवा दिया इसको। ये कितना हो गया 2.75x बराबर किसके है 550। तो एक्स की वैल्यू कितनी आई 550 बाय 2.75। ये कितने टाइम्स आ गया 200 टाइम्स आ गया। अगर एक्स की वैल्यू 200 आ गई तो डेफिनेटली मेरे पास जो 50 पैसे वाले कॉइन थे उसका टोटल अमाउंट कितना था 200 रुपए, और यहाँ पे भी कितना था वन एक्स कितना 200 रुपए। तो कितना आ गया मेरे पास। वैसे एक बात बताऊं, इतना सब करने की जरूरत नहीं थी, ये जो मैंने सारा किया क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी। जब आपके पास ये आ गया ना, देखो मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं जरूरत थी। एक बात बताओ स्टूडेंट्स, जब मेरे पास ये वन एक्स आ गया, ठीक है, ये भी कितना आ गया वन एक्स आ गया, यानी एक्स रेशो एक्स, तो इनका डिफरेंस जीरो ही तो होगा, और क्या होगा बताओ मुझे, सिंपल। बट फिर भी मैंने कई बार वो पूछ लेता है आपसे, अमाउंट बताओ 25 पैसे वाले कितना है, किसका और डिफरेंस पूछ लिया, तो वहां पे दिक्कत आ सकती है, इसीलिए मैंने शुरू में इसको नहीं बताया आपको, इसलिए मैं अभी बता रहा हूँ। क्लियर, जल्दी से नोट कीजिए। Let us move on to the next question of this class. चलिए third proportion to x square minus y square. देखो मेरे पास होता क्या है, एक्स या मैं ले लूं ए बी बी सी, यानी ए बटा बी बराबर बी बटा सी। ये सी मेरा थर्ड प्रोपोर्शन होता है, ठीक है, यानी सी क्या हुआ मेरा बी स्क्वायर बाय बेसिकली। आपको मैंने मीन प्रोपोर्शन बताया था, वो क्या होता है अंडर रूट ऑफ ए सी, ठीक है, या ए बी जिस मर्जी टर्म में लेना हो। तो यहाँ पे बी कितना है मेरा, यानी एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर अपॉन क्या है मेरे पास x square minus y square. तो और इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं, x minus y, x minus y यानी एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई। तो ये कितना हो गया x minus y upon x plus y, क्या आंसर आ गया option number B is the correct answer. Clear? तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए, channel as well as the video. Clear? चलिए नोट कीजिए फटाफट इसको। आ रखे हैं क्वेश्चन सारे के सारे ये देखो एसएससी आपका सीजीएल 2023 फ्री में ही है, ठीक है। चलो थर्ड प्रोपोर्शन, अच्छा सॉरी ये दोबारा आ गया। चलो find the fourth proportion of 144, 192 and 216।
144, 192 एंड 216 का मुझे फोर्थ प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है। देखो फोर्थ प्रोपोर्शन बेसिकली क्या होता है, A ratio B C ratio D. D क्या होता है मेरा फोर्थ प्रोपोर्शन। इस लेक्चर में मैंने ऑलमोस्ट आपको सब कुछ बता दिया कि कौन सा प्रोपोर्शन कैसे काम कर रहा है, यानी ए बटा बी is equal to क्या, सी बटा डी। ए कितना है 144, बी कितना है 192, सी कितना 216 और डी कितना है मुझे फाइंड आउट करना है। क्लियर? देखो बारह गुना बारह, अच्छा जी ये कितने में जाएगा फिर, बारह कम बारह, बारह अट्ठे छियानवे, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, नाइन्टी सिक्स इंटू थ्री, नौ तीन सत्ताईस, तो डी कितना आ गया आपके पास two eighty. It is the right answer option number B. Clear? चलिए होपफुली क्लियर होगा। देखो अगर आप थोड़ा सा देखो ना, ये सारी तीनों क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, बट वो भी है, चलो कोई बात नहीं, ठीक है, क्लियर। चलिए चलिए लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, मुझे निकालनी है भाई वाई की वैल्यू, बताओ जरा क्या आंसर है फटाफट। ये भी प्रपोर्शन क्या है, सारे आसान आसान क्वेश्चन आज इन्होंने शायद 2023 में पूछ लिए, जितने भी आसान आसान क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जितने आसान आसान क्वेश्चन पूछ सकते हैं सारे 2023 में पूछ लिए इन्होंने, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप लोग वहीं डरते हो। क्या लिखोगे इसे, 405 divided by Y is equal to Y divided by, इसका मतलब मीन प्रोपोर्शन पूछ रहा है आपसे, इज दैट इट? यस। तो y square is equal to 405 into one twenty five. देखो इस क्वेश्चन को करने का सबसे अच्छा तरीका ये कितना हो, eighty one into five into five का क्यूब हो गया, यानी ये क्या हुआ, नाइन का square into of five raise to power four और नाइन का स्क्वायर इंटू फाइव का स्क्वायर का होल स्क्वायर। क्लियर? और इसका मुझे क्या चाहिए, अंडर रूट अगर मुझे y निकालना तो, और y कितना आ गया मेरे पास, nine into twenty five which is equal to two twenty five. Option number A is the correct one. Is the clear? तो ए आंसर बिल्कुल सही है। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए channel as well as the video, जल्दी से नोट कीजिए। तो होपफुली जो मैंने करवाए क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आए होंगे। और दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊं, यही है एसएससी सीजीएल का एक्चुअली में जो है मेरे पास प्री का लेवल। आप लोगों को बहुत सारी पीडीएफ्स मिलती होंगी, ये कर लिया वो कर लिया, बट एक्चुअली में ना जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एनालिसिस बताते हैं ना वो कोई नहीं बता सकता। मैंने बड़े सारे गेम देखे हैं, गेम ही तो चल रहा है आप लोगों के साथ, और क्या चल रहा है कि ये कर लो, ये बुक कर लो, वो बुक कर लो, हमने क्लास नोट्स निकाल दिए, हमने भाई ये प्रीवियस ईयर की बुक निकाल दी, हमने ये कर लिया। क्या होगा उससे? अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं आता, आप किसी के नोट से भी कैसे पढ़ लोगे?
मैं तो एक ही बात कहता हूँ, वहाँ जाइए, मेरे पास बेशक मत आओ, मैं नहीं कहता हूँ, बट एक्चुअली में वहाँ जाओ जहाँ पे आपको एक्चुअल में नॉलेज मिल रही है। और नॉलेज पता कहाँ मिल रही है आपको, मैं बता देता हूँ आपको, नॉलेज स्टूडेंट्स यहाँ मिल रही है। आओ एक बार भरोसा करके देखो, फिर बताना मुझे कि सर नहीं समझ आया, ठीक है, फिर पता चलेगा। सिर्फ और सिर्फ फोर ट्रिपल नाइन में अभी भी कह रहा हूं, बुक एक हद तक आपको गाइड कर सकती है, बुक एक हद तक आपको गाइड कर सकती है, आपको आगे लेके जा सकती है, बट एक अच्छा टीचर ना, या एक टीचर्स का पैनल आपको बहुत आगे लेके जा सकता है, आपको नौकरी दिला सकता है, जो abhipedia SSC के पास है। आप देख ही रहे videos, Akshay sir, Rishabh sir, Sarthak sir, Gurinder ma'am, सब अपना अपना पार्ट कर रहे हैं प्ले। कहने का मतलब क्या है, हर एक टीचर पूरे जी जान से लगा हुआ आपके लिए कंटेंट लाने में, ठीक है। और वो यूट्यूब के तौर पर आपको वीडियो से मिलता ही है, उस वैसा ही कंटेंट आपको कहाँ मिल रहा है, बट यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, वीडियो लेक्चर्स मिल रहे हैं, PDFs मिल रहे हैं, आपको टेस्ट सीरीज, करंट अफेयर बाईस सौ प्लस सिलेक्शंस में दिखा चुका हूं आपको, clear. So please like, share, subscribe, subscribe as well as share this video, clear. तो प्लीज चलिए नेक्स्ट मैं आपके पास बात करूंगा व्हाट्सएप ग्रुप की, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आप ज्वाइन करना है, क्लियर है। नेक्स्ट है मेरे पास Micro Course है, माइक्रोवर्स। क्या जी Micro Course? Micro Course मेरे पास वो एक सीडी है जिसके थ्रू आप बहुत आगे जा सकते हैं, मैं बता देता हूं आपको डायरेक्टली, ठीक है। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा स्टूडेंट्स आपको। चलिए सबसे पहले मैं करूंगा चूज एग्जाम, हम जाएंगे SSC CGL पे। चलिए सबसे पहले मेरे पास सारे सब्सक्रिप्शन हैं, देन वीडियो कोर्सेज हैं, then test courses, then micro course है, Micro Courses, क्लियर। देखिए सबसे पहले अपना दस डेज का मोबाइल नंबर डालिए, या एक नंबर बता रहा हूं मैं आपको, या मैं आपका नंबर बता रहा हूं nine five one triple seven one six five one. इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।
अगर आप कुछ भी जानना चाहें SSC, CGL, CHSL, MTS, CPO किसी भी एग्जाम के बारे में, तो यहाँ पूरी गाइडेंस मिलेगी आपको। क्लियर? कोई मेंटरशिप चाहिए, कोई गाइडेंस चाहिए, तो आप यहाँ पे पूरी आपको गाइडेंस मिलेगी। क्लियर? तो सबसे पहले जनरल स्टडीज की बात करें स्टूडेंट्स। क्लियर? देखिए पूरा 886 का जैसे हिस्ट्री की बात करें, और जहां जहां पे आपको वीडियो लेक्चर दिख रहे हैं वहां पे आपको छह मिनट का ट्रायल फ्री मिल रहा है, वेब नोट्स और multiple choice question. Web notes क्या होंगे? कुछ थ्योरी होगी, कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ की पॉइंट्स होते हैं जो चैप्टर को समझने में हमारी हेल्प करें। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन क्या होंगे मेरे पास? एमसीक्यू प्रीवियस ईयर होंगे, इनको आप टेस्ट के तौर पे भी लगा पाएंगे, जब परचेज कर लेंगे तो पता चल जाएगा। क्लियर? इसी तरीके से मेरे पास इसी तरीके से मेरे पास करंट जीके भी है, कंप्यूटर का तो पूरा देखो सिर्फ और सिर्फ दिखाऊंगा मैं कितने का है, सिर्फ दो सौ छब्बीस रुपए में पूरा कंप्यूटर खत्म, खलास। क्लियर है? तो प्लीज इसे अवेल करने से पहले सोचिए मत, कर लीजिए, मैं तो कह रहा हूँ कंप्यूटर तो ले ही लो। ठीक है, नेक्स्ट है मेरे पास एप्टीट्यूड की बात करूं, ऑलमोस्ट साढ़े सत्रह सौ के अराउंड एप्टीट्यूड देखने को मिल रहे हैं। Mixture alligation, number system, simple interest, profit loss, average, ages, permutation combination, LCM, HCF, pipe and system. ठीक है, देखिए हम Ratio & Proportion कर रहे हैं ना, देखो Ratio & Proportion कितने का, सिर्फ इक्यावन रुपीज का, नौ रुपए में लेक्चर मिल रहा है। कैसे? नौ लेक्चर इक्यावन रुपए में, और छह मिनट का आपको ट्रायल दिया गया है, थ्री तीन वेब नोट्स और three forty eight multiple choice question दिए गए। क्लियर? तो इसी तरीके से इंग्लिश और रीजनिंग का भी आपको जो है Micro Course अवेलेबल है, प्लीज आइए और काइंडली इसको चेक कीजिए। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और सारे के सारे लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कौन कौन से फुल कोर्स का, Micro Course का और आपके व्हाट्सएप ग्रुप का। Thank you. और कोई डाउट हो तो जो मैंने नंबर बताया ना आपको nine five one triple seven one six five one, उस नंबर पर कॉल व्हाट्सएप दोनों अवेलेबल आप कर सकते हैं। Thank you students.